Hello friends, good morning, welcome to M Study YouTube channel. मैं अंबिका खंडेलवाल आपके लिए यहाँ पे डेली बेसिस के current affairs के क्वेश्चंस लेकर आती हूँ, जिनको हम यहाँ पे बिना देर करे हुए पढ़ेंगे। पर उससे पहले आप इस सेशन को प्लीज अपने व्हाट्सएप ग्रुप और फेसबुक पर शेयर कर दीजिए और अपने फ्रेंड्स को भी यहाँ पे इन्वाइट कीजिए एम स्टडी के यूट्यूब चैनल पे। स्टार्ट करते हैं आज का हमारा पहला current affairs का क्वेश्चन क्या है। भारत के लिए सबसे ज्यादा अंतर्राष्ट्रीय टी ट्वेंटी खेलने वाले खिलाड़ी कौन बने हैं यहाँ पे? तो सुरेश रैना, रोहित शर्मा, महेंद्र सिंह धोनी या फिर विराट कोहली। क्या इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होना चाहिए? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है फ्रेंड्स रोहित शर्मा। रोहित शर्मा निन्यानवे बार अंतर्राष्ट्रीय टी ट्वेंटी मैच खेल चुके हैं और इन्होंने इंडियन टीम के जो पूर्व कप्तान रह चुके हैं एम एस धोनी, उनका भी रिकॉर्ड तोड़ तोड़ चुके हैं ये। एम एस धोनी अट्ठानवे टाइम्स अट्ठानवे बार जो है ये अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट टी ट्वेंटी मैच खेल चुके हैं। उसके अलावा रोहित शर्मा निन्यानवे यानी कि निन्यानवे बार जो है इस मैच को खेलने वाले खिलाड़ी बने हैं। उसके अलावा ये दो हज़ार चार सौ बावन रन इस आ, मैच के इन टी ट्वेंटी मैचों के अंतर्गत बना चुके हैं। निन्यानवे मैच इन्होंने खेले हैं और दो हज़ार चार सौ बावन इन्होंने रन बनाए हैं इसके अंदर। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। किस राज्य में चौबीस घंटे में अधिक रुकने के यानी कि किस राज्य में चौबीस घंटे से अधिक रुकने के लिए बाहरी लोगों को राज्य सरकार के पास अनिवार्य रूप से पंजीकरण कराना होगा? इस क्वेश्चन का मतलब मैं आपको समझा देती हूँ कि किसी राज्य ने एक नियम लागू किया है कि अब उस राज्य में अगर कोई दूसरे राज्य का व्यक्ति आता है तो उसको रुकने के लिए वहां पे चौबीस घंटे से ज्यादा रुकने के लिए उसको वहां की गवर्नमेंट से पंजीकरण करवाना पड़ेगा, वहां से परमिशन लेनी पड़ेगी। तो किस राज्य के द्वारा ऐसा नियम लागू किया गया है? झारखंड, दिल्ली, मेघालय या पंजाब? तो फ्रेंड्स ये किया गया है मेघालय गवर्नमेंट के द्वारा। अब मेघालय गवर्नमेंट की हम यहाँ पे बात करें तो मेघालय के जो चीफ मिनिस्टर है वो कौन है? तो वो है कनौर कनौर कनरॉड संगमा। कनरॉड संगमा जो है चीफ मिनिस्टर है, मुख्यमंत्री है मेघालय के। उसके अलावा हम बात करें यहाँ पे तो चीफ जो राज्यपाल है मेघालय राज्य के, राज्यपाल है मेघालय राज्य के, वो है तथागत रॉय, तथागत रॉय। उसके अलावा अगर हम बात करें मेघालय राज्य की तो इसकी कैपिटल क्या है? तो मेघालय राज्य की कैपिटल है फ्रेंड शिलोंग। तो मेघालय राज्य से इंपॉर्टेंट चीजें तीन होती है, कैपिटल, उसके अलावा उसका मुख्यमंत्री यानी कि उसके चीफ मिनिस्टर कौन है और उसके राज्यपाल कौन है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है।
हाल ही में महिला एवं बाल विकास मंत्रालय ने यूनिसेफ द्वारा चलाई गई किस पहल को लॉन्च किया है? मैं यहाँ पे बात करूं महिला एवं बाल विकास मंत्रालय की, तो ये किसके पास है, यानी कि इसकी मिनिस्ट्री किसके पास है? तो ये है हमारी स्मृति ईरानी जी की, जो कि वर्तमान में कपड़ा मंत्री भी है और उनके पास ही महिला एवं बाल विकास मंत्रालय भी है। अब जो यूनिसेफ के द्वारा चलाई गई ये पहल है वो कौन सी है, उसका नाम क्या है? युवा पहल, सफर पहल, नमन पहल या लक्ष्य पहल? तो इसका करेक्ट आंसर है युवा पहल, इसका करेक्ट आंसर है यहाँ पे। आगे देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है स्क्रीन पे। हाल ही में आयोजित यू एस ग्रांड प्री में कौन फॉर्मूला वन के वर्ल्ड चैंपियन बने हैं? किस प्लेयर, यानी कि जो कौन सा ड्राइवर है, किस कंपनी का ड्राइवर है जिसने यू एस ग्रांड प्री जीती है यहाँ पे? Lewis Hamilton, Valtteri Bottas, Mike Max Verstappen या फिर माइकल शुमाकर शुमाकर। तो माइकल शुमाकर की बात करें तो ये सात बार वर्ल्ड चैंपियन बन चुके हैं। और यहाँ पे हम बात करें फॉर्मूला वन के वर्ल्ड चैंपियन बनने की, तो वो कौन बने हैं? लुइस हैमिल्टन यहाँ पे बने हैं। वाल्टरी बोटास यहाँ पे सेकंड नंबर पे है और मैक्स वेस्टपन यहाँ पे थर्ड नंबर पे है। आगे देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। भारत के लक्ष्य सेन ने डैश में सारब्रुकेन में सारलॉक्स ओपन बैडमिंटन टूर्नामेंट जीता है। तो ये कहाँ पे आयोजित किया गया था? फ्रांस, इटली, जर्मनी या स्पेन? तो फ्रेंड्स ये आयोजित किया गया है जर्मनी में और जर्मनी की कैपिटल क्या है? बर्लिन है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। भारत विश्व में स्वर्ण भंडार के मामले में किस स्थान पर है? यानी कि भारत की पोजीशन क्या है, कि भारत के पास कितना सोना है, उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे पोजीशन रखी गई है कि भारत किस पोजीशन पे है, दस, पांच, नौ या फिर पंद्रह। तो फ्रेंड्स यहाँ पे इंडिया की पोजीशन है दसवें नंबर पे, इंडिया दसवें स्थान पर है। फर्स्ट की बात करें यहाँ पे कि फर्स्ट नंबर पे कौन है, तो फर्स्ट नंबर पे है संयुक्त राष्ट्र अमेरिका। संयुक्त अमेरिका जो यहाँ पे नंबर वन पे है संयुक्त राष्ट्र अमेरिका। सेकंड नंबर पे यहाँ पे जर्मनी है, फर्स्ट पे है संयुक्त राष्ट्र अमेरिका, संयुक्त राष्ट्र अमेरिका, संयुक्त राष्ट्र अमेरिका और सेकंड नंबर पे है जर्मनी और दसवें नंबर पे है भारत, जो गोल्ड में स्वर्ण भंडारों की स्थिति में है, दसवें नंबर पे इंडिया। अगला क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। हाल ही में किसने पेरिस मास्टर्स दो हज़ार उन्नीस का खिताब जीता है? रोजर फेडरर फेडरर या फिर नोवाक जोकोविच या फिर राफेल नडाल या फिर एंडी मुरे। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा यहाँ पे? इसका करेक्ट आंसर है फ्रेंड्स नोवाक जोकोविच, इन्होंने पेरिस मास्टर्स दो हज़ार उन्नीस का खिताब जीता है। अगला देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा स्क्रीन पे। प्रसिद्ध लेखक डैश को सत्ताईसवें एजुथिंचन पुरस्कार दो हज़ार उन्नीस के लिए चुना गया है। उनका नाम क्या है? जो प्रसिद्ध लेखक है जिन्होंने जिन्हें सत्ताईसवें एथु एथु थिंचन जो पुरस्कार है उसके लिए यहाँ पे चुना गया है? निर्मल, दिव्य प्रकाश, यशपाल या आनंद। तो इसका करेक्ट आंसर है फ्रेंड्स यश जो आनंद है उनको यहाँ पे ये पुरस्कार मिलने वाला है, सत्ताईसवें एथु एथु थिंचन पुरस्कार। ये केरल साहित्य अकेडमी और केरल सरकार के द्वारा दिया जाने वाला एकमात्र पुरस्कार है। उसके अलावा इनका जो उपन्यास है आनंद जी का, प्रसिद्ध लेखक आनंद जी का, उनका उपन्यास कौन सा है? तो उपन्यास है इनका अलकुट्टम। अलकुट्टम उपन्यास के लिए इन्हें ये पुरस्कार दिया जा रहा है। केरल साहित्य अकेडमी और केरल सरकार के द्वारा ये पुरस्कार इन्हें दिया जा रहा है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा। केंद्रीय आयुष राज्य मंत्री डैश में केंद्रीय यूनानी दवा अनुसंधान संस्था आर आई यू एम से उपन्यासित राष्ट्रीय यूनानी त्वचा रोग अनुसंधान संस्था का उद्घाटन किया है। इसका उद्घाटन कहाँ पे किया गया है केंद्रीय आयुष राज्य मंत्री के द्वारा? चेन्नई, हैदराबाद, दिल्ली या मुंबई? तो इसका जो इनॉग्रेशन है, इसका उद्घाटन है वो किया गया है फ्रेंड्स हैदराबाद में। हैदराबाद में केंद्रीय आयुष राज्य मंत्री के द्वारा इसका उद्घाटन किया गया है। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा आज का। जर्मनी भारत में पर्यावरण के अनुकूल शहरी गतिशीलता पर अगले पांच वर्षों में कितने यूरो निवेश करेगा? एक बिलियन, दो बिलियन, तीन बिलियन या चार बिलियन? तो यहाँ पे जर्मनी भारत के पर्यावरण के अनुकूल शहरी गतिशील के पांच वर्षों के लिए जो यूरो यहाँ पे निवेश करने वाला है वो है एक बिलियन यूरो यहाँ पे निवेश करने वाला है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा स्क्रीन पे। सिख धर्म के संस्थापक की शिक्षाओं के आसपास अनुसंधान को सक्षम करने के लिए केंद्रीय मंत्री हरदीप सिंह पुरी ने डैश विश्वविद्यालय में एक नए गुरु नानक चेयर का उद्घाटन किया है। तो ये कहाँ पे किया गया है? लंदन, लिवरपूल, मैनचेस्टर या वर्मिंग बर्मिंघम? तो ये किया गया है फ्रेंड्स बर्मिंघम में, और बर्मिंघम कहाँ है? इंग्लैंड में है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा स्क्रीन पे। देवधर ट्रॉफी में सबसे कम उम्र के कप्तान कौन है जिन्होंने विराट कोहली का भी रिकॉर्ड तोड़ दिया है? उन्मुक्त चंद्र, महेंद्र धोनी, रोहित शर्मा या शुभमन गिल? तो यहाँ पे करेक्ट आंसर है फ्रेंड्स शुभमन गिल देवधर ट्रॉफी प्राप्त करने वाले जो है सबसे कम उम्र के कप्तान है। ये बीस साल और सत्तावन दिन के हैं, इनकी उम्र महज बीस साल और सत्तावन दिन की है, सत्तावन दिन की है और ये कप्तान हैं और देवधर ट्रॉफी इन्होंने प्राप्त की है। विराट कोहली का भी इन्होंने रिकॉर्ड तोड़ा है। विराट कोहली को दो हज़ार नौ और दस में देवधर ट्रॉफी प्राप्त हुई थी। उसके अलावा अगर हम बात करें यहाँ पे तो दो हज़ार उन्नीस बीस में किसी मिली है, शुभमन गिल को प्राप्त हुई है ये ट्रॉफी। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है।
फीफा वर्ल्ड कप दो हज़ार बाईस टूर्नामेंट को इको फ्रेंडली बनाने की योजना बनाई गई। दो हज़ार बाईस का फीफा टूर्नामेंट कहां आयोजित किया जाने वाला है? भारत, न्यूजीलैंड, पाकिस्तान या कतर के दोहा में? तो ये फ्रेंड्स कतर के दोहा में इसको आयोजित किया जाना है फीफा वर्ल्ड कप दो हज़ार बाईस को। और इसमें एक चीज इंपॉर्टेंट यहाँ पे की गई है कि इको फ्रेंडली बनाने की योजना यहाँ पे बनाई गई है। अब सी ओ टू का यहाँ पे जो है कम करने के लिए, सी ओ टू को कम करने के लिए इसका आयोजन किया जाएगा, इको फ्रेंडली बनाया जाएगा। किसके द्वारा किया जाएगा ये? आयोजन समिति यानी कि फीफा वर्ल्ड कप आयोजन समिति और उसके अलावा जी सी सी मिलकर इसका आयोजन करने वाली है। और फीफा वर्ल्ड कप की मेजबानी करने वाला कतर जो है पहला ऐसा देश है, पहला मिडिल ईस्ट देश है। उसके अलावा पहली बार ऐसा होने वाला है कि जब फीफा वर्ल्ड कप जो है सर्दियों में स्टार्ट होगा, यानी कि ये कब से होने वाला है? इक्कीस नवंबर से, इक्कीस नवंबर से स्टार्ट होगा और उसके अलावा अठारह दिसंबर तक ये चलने वाला है FIFA world cup. FIFA world cup जो है इक्कीस नवंबर से अठारह दिसंबर तक चलेगा। पहली बार ये सर्दियों में आयोजित किया जा रहा है। तो फ्रेंड्स हमारे आज के जो current affairs के क्वेश्चन है वो यहीं पर खत्म होते हैं। कल फिर हम कुछ नए current affairs के क्वेश्चंस लेकर आएंगे। तब तक आप वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you friends.